तो हे गाइस वाट्स अब वेलकम बैक तो माई चैनल यहाँ पे मैं आज आपके लिखे आ चुका हूँ है मरी की तरफ से आने वाली एस प्लस स्मार्ट वाट जहाँ पे आपको कमाल के फीचर्स मिलने वाले हैं जैसा कि आपका हाट रेट मॉनिटर यहाँ पे आपका स्टेप इंचिस का जो है इसका राउंड डिस्प्ले मिलता है हमको अगर मैं बैक की तरफ लेके हूँ तो यहाँ पे आपको जो है एलोई की प्लेटिंग उसके अलवा सिलिकॉन स्टैप्स और भी कई फीचर्स जो यहाँ पर डिफाइन कर रखे हैं उसके अलवाई यहाँ पर आप जो मिलने वाली है रायफाइन एप होने वाली है जो कि आप आरम से डाउनलोड कर रहके कनेक कर पाएंगे इसमें आपको IP67 की बाटर रिस्टेंट ररिटिंग भी देखने का मिलने वाली है जिस वज़र से यह बहुत जो है आपका जो बन जाता है आपके फटा बट से सामान मिलने वाला है, तो मैं आपको बदा देता हूँ क्या क्या मिलता है आपको, तो पहले जो है आपको सिलिकॉन स्ट्रैप मिलने वाला है, इस तरीके से अलग से रखे हुए, तो आपको इसको लगाना पड़ेगा, and सिलिकॉन स्ट्रैप काफी अच्छी quality की लग रहे हैं, यहाँ पे यहाँ पे आपको charger देखने को मिलता है जो कि इस तरह का pack charger है यहाँ पे आपको simply just इस तरह से रखना है और आपका जो watch का dial है इसके उपर रखना है और चार्ज हो जाएगा तो यहाँ पे magnetic pin ही है basically use हुआ हुआ तो बट एक wireless form में है उसके अलावा यहाँ पे आपको manual देखने को मिलने वाली है जो कि हम नहीं पढ़ते हैं तो अगर मैं आपको अब look दिखा हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका 1.28 inches का जो round dial display है back की तरफ लेके आओं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके sensors देखने को मिलते हैं यहाँ पे आपका side में जो speaker तो गाईस अगर other side की बात करूँ तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं mic और आपका एक power on off button and back button देखने को मिलते हैं तो फड़ा बट से watch को boot करते हैं देखते हैं कि किस तरह का हमको अंदर का UI and apps देखने को मिलते हैं तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे किस तरह से जो यह on हो चुकी है and जो काफी अच्छा है इसका UI जो इसका display है काफी अच्छा लग रहा है यहाँ पे देखने को HD display मिलता है आपको यहाँ पे AMOLED नहीं मिलता है बट फिर भी जो colors and contrast है अच्छे देखने को मिलते हैं उसके लब हम आगर आपको यहाँ पे swipes and controls के बारे में बताऊं तो जैसे आप swipe up करेंगे यहाँ पे आपका चोटा सा control center खुल के आता है जहाँ पे आपको पहला option जो है Bluetooth का देखने को मिलता है next option जो है आपको phone से connect करने का मिलता है जहाँ पे आपको vibrations on and off कर सकते है तीसरा option जो है आपको मिलेगा steps का मिलता है कोई issue नहीं होने वाले है बट average जो है इसकी brightness high level तक जाती है next मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको eye button देखने को मिलता है जहाँ पे आपका watch का model and आपका address and release version देखने को मिलता है उसके अलब हम आगर आपको back लिकिया हूँ and swipe down करूँ तो यहाँ पे आपको notifications का option मिल जाता है जहाँ पे आपके सारे जो watch के notifications है show होने वाले है next मैं बात करूँ अगर swipe left की तो यहाँ पे आपका watch face जो है change होने वाला है swipe left करने से and जो इसका crown है वो भी working है तो दोनों तरह से आप watch face जो है change कर सकते है तो यह काफी कमाल की बात लगी मुझे उसके अलब है यहाँ पे आप जैसे swipe right करते है तो यहाँ पे आपका बापिस से i button आ जाता है बात करूँ अगर इसके apps की तो यहाँ पे आपको apps के लिए इसमें उपर ओले बटन को प्रेस करना है तो अभी मैंने जो UI set कर रखा है वो है इस तरह का फैरिश फील वाला menu style अगर आप चाहे menu style change करना तो यहाँ पे आपको चार different तरीकी के menu style देखने को मिलते हैं जहाँ पे आप grid style को भी रख सकते हैं जो की grid 9 style इस तरीकी का होता है जहाँ पे आप इस तरीकी से set कर सकते हैं crown से भी changes कर सकते हैं तो फिलाल के लिए मैं इसको list पे set कर देता हूँ तो बात करूँ मैं यहाँ पे apps की तो आपको पहली app जो है dial की मिलने वाली है जहाँ पे आप इस तरीके app से connect करके sync करने पड़ेंगे तो आप यहाँ पे उसको भी access कर पाएंगे third app जो है आपको call lock की मिलती है जहाँ पे आपका सारा calling का data आपको show करने वाला है next मैं अगर आपको लेके हो तो आपको messages मिल जाएंगे जहाँ पे आपके notifications जो है सारे आने वाले है health related app भी आ जाती है यहाँ पे आपको उसके साथ-साथ जैसा कि आपका pedometer हो गया जहाँ पे आपका सारा steps, calories और kilometer का data show होता है next में बात करूं तो यहाँ पे आपका sleep monitor जहाँ पे आपकी deep sleep कितनी थी आप कितनी बार उठेते तो वो सारा show करने वाला है sedentary reminder देखने को मिलता है आपको यहाँ पे उसके लवा bluetooth camera and then आपका bluetooth music तो bluetooth music मैं अगर आपको ले कि आऊ and then बताओं कि इसका जो sound किस तरीका है तो आप अभी इसका sound सुन सकते है तो यहाँ पे आपने इसकी sound quality सुनी काफी अच्छा जो इसका speaker देखने को मिलता है उसके लवा next app पे लेकिया हो तो find phone का option मिलता है आपको यहाँ पे then आपको alarm का option मिल जाएगा and then settings का उसके लवा नीचे और आते जाएगा तो यहाँ पे आपको about, brightness and QR code मिलता है जो कि इसकी app के लिए है next आपको reset, shutdown option मिल जाएगा then आपको dual mode मिलता है जहाँ पे आप अपने phone को आपकी watch and TWS दोनों से connect कर पाएंगे इसको on करके then आपके जो exercise mode मिलते हैं आपको skipping हो गया cycling हो गया यह आपको exercise mode भी मिल जाते हैं उसके लवा बात करो तो health related features वाफिस आते हैं पे heart rate हो गया, blood pressure हो गया and blood oxygen और इनका UI कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है तो UI भी काफी simplistic सा मिलता है and काफी जो है minimal से इसमें graphics and animations दिये गए हैं उसके लवा आपको app मिलती है weather की जहाँ पे आपका weather शोने वाला है उसके लवा आप stop watch को भी access कर पाएंगे यहाँ पे next आपका जो है calculator मिलता है जो कि आज हर watch में necessary बनता है कि use करना है and then हर watch में जरूरी भी हो जाता है और आजकल मिलता भी है next आप पे आपको menu styles मिल जाएगी जैसा कि मैं आपको बताया था 4 menu styles then आपका voice control आजाता है जहाँ पे आप Siri का use करके या फिर Google Assistant का use करके यहाँ पे आप इसको command देके call लगवा सकते हैं आप बहुत साभी task perform कर पाएंगे next आपको जो है breathe का option मिलता है जहाँ पे यह breathing exercise आपको करवाने वाला है and last मैं अगर तीन apps के बारे बता हूँ तो यहाँ पे आपको particular apps दी गई है जहाँ पे आप WhatsApp के notifications, Facebook के and Twitter के notifications को inbuilt access कर पाएंगे अलग-अलग app में तो यह काफी कमाल की बात लगी मुझे यहाँ पे next मैं अगर आपको इसकी settings में लेके आऊँ तो यहाँ पे आपको settings के अंदर भी बहुत सारे options देखने को मिलते हैं जहाँ पे आपका hand light हो गया, screen time हो गया जहाँ पे आप set कर पाएंगे आपके according कि आपको कितनी देर में watch जो है off हो जाए automatically, do not disturb mode and then आपका shock mode भी यहाँ पे मिलता है, menu styles आपको यह मिल जाएगी, यहाँ पे आप language भी set कर सकते हैं, then बात करूँ तो यहाँ पे आपको password का option मिलता है, जहाँ पे आप password को enable करके, इस तरीके से set कर सकते हैं and then आपकी watch को lock कर पाएंगे then आपको about का वापस option मिल जाएगा and आपका shutdown, restore and reboot का option तो all over जो watch है, काफी minimal से एक UI के साथ आती है and बात करूँ अगर इसकी round dial की तो काफी premium दिखता है यहाँ पे यूज करने में and all over जो इसका lock है आपको बता ही पढ़ गया होगा, तो अगर आपको वीडियो पसंद आएगो तो शरूर से like करना and इस सैनल को जरूर से subscribe करना आज की वीडियो से इतना ही था, thanks guys, thanks for watching the video